Pregnancy टाइम में अगर किसी दिन आपका बेबी मूवमेंट कम करता है या फिर एकदम मूवमेंट नहीं करता है, तो ऐसे में क्या आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए या फिर क्या इससे बच्चे को खतरा हो सकता है? आज के इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं। आपको अच्छे से समझ में आएगा कि कब आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए और क्या चीजें होना नॉर्मल है। आपको बेबी की मूवमेंट्स हलचल फील होना कौन से महीने से स्टार्ट हुआ था, ये मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो देखिए, आपको अपने बच्चे की हलचल ना पांचवें महीने से हल्का हल्का फील होना स्टार्ट हो जाता है। शुरुआत में ये हलचल आपको बहुत ही कम फील होती है, पर छठे महीने से आपको अच्छे से बेबी मूवमेंट्स फील होने लग जाती हैं। अगर किसी दिन आपको बेबी की मूवमेंट्स कम फील होती हैं या फील नहीं होती हैं, तो जो मैं आपको बताने वाली हूँ वो चीज़ें आपको करनी चाहिए। सबसे पहली चीज़ आपको क्या करनी है, देखिए किसी दिन अगर आपको बेबी मूवमेंट्स कम फील होती हैं या नहीं होती हैं, तो आपको ना खाना खाने के बाद हल्की हल्की वॉक करनी है और उसके बाद थोड़ा रेस्ट करें। कम से कम एक घंटा आप अच्छे से रेस्ट करें। तो जब आप रेस्ट करते हैं तो आप देखते हैं कि आपका बेबी जो है तीन से चार बार एक घंटे में मूवमेंट करता ही है। तो अगर बेबी ने इस टाइम पर मूवमेंट करना स्टार्ट कर दिया तो परेशान होने की जरूरत नहीं है, इसका मतलब चीजें नॉर्मल है। आप नॉर्मल डेज में भी ये कर सकते हैं कि जैसे ही आप ब्रेकफास्ट, लंच या डिनर करते हैं तो ये सब खाना खाने के बाद थोड़ी देर हल्का वॉक करने के बाद आप नॉर्मल आराम से बैठ जाइए, रेस्ट कीजिए या फिर लेट सकते हैं तो लेट जाइए और अपने बेबी की मूवमेंट्स को काउंट करें। रेस्ट करते हैं जब आप खाना खाने के बाद तो अक्सर बेबी मूवमेंट करना स्टार्ट कर देते हैं। तो ये चीज़ पहली चीज़ है जो कि आपको ज़रूर करनी चाहिए अगर आपको बेबी मूवमेंट्स फील नहीं हो रही हैं तो। नेक्स्ट, अगर आपने खाना खाया और उसके बाद आपने रेस्ट भी किया है, वॉक भी किया था, पर उसके बाद भी बेबी की मूवमेंट्स आपको बिल्कुल फील नहीं हो रही हैं, तो क्या करें? तो आपको क्या करना है, आप कुछ मीठा खा सकते हैं, कुछ स्वीट्स खा के देख सकते हैं। इसके अलावा आप ठंडा पानी पीकर देख सकते हैं, या फिर आपकी कोई फेवरेट चीज़ है जिसको खाना आपको पसंद है, वो चीज़ खाकर देखिए। अक्सर जब आप मीठा खाते हैं, ठंडा पानी पीते हैं, तो ऐसे में बेबी मूवमेंट्स करना स्टार्ट कर देता है। जैसे मेरे केस में मैं ज़्यादातर जब दूध पीती थी तो पी-, मेरी बेटी जो पीहू है वो ज़्यादा मूवमेंट्स करने लग जाती थी। तो ऐसे ही आपने भी ऑब्जर्व किया होगा कि आपका बेबी क्या चीज़ें खाने या पीने पे ज़्यादा मूवमेंट्स करता है। तो आप उस टाइम पर जब बेबी की मूवमेंट्स कम फील होती हैं, नहीं फील होती हैं, तो आप ये चीज़ें ट्राई कर सकते हैं। ऐसा करने से भी अक्सर बेबी की मूवमेंट्स आपको फील होने लग जाती हैं। अगर ये दोनों चीज़ें आपने करके देख ली हैं और इसके बाद भी आपको बेबी की मूवमेंट बिल्कुल भी फील नहीं हो रही है, तो ऐसे केस में आपको अपने डॉक्टर के पास तुरंत जाना चाहिए। इस चीज़ को इग्नोर आपको नहीं करना चाहिए। जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर पहली चीज़ तो आपके बेबी की जो हार्ट बीट है उसको चेक करते हैं, देखते हैं कि सब कुछ मतलब बच्चे के दिल की धड़कन सही से चल रही है, नहीं चल रही है। इसके अलावा कुछ केसेस में डॉक्टर जो है अल्ट्रासाउंड भी करके देखते हैं।
और ये देखते हैं कि बेबी, ज़्यादातर केसेस में बेबी की मूवमेंट जो कम होती हैं या फिर होना अगर बंद हो जाता है तो उसके कुछ कारण होते हैं, जैसे कि बेबी के आसपास जो पानी होता है ना, एमनियोटिक फ्लूइड, अगर वो कम हो जाता है तो बेबी की मूवमेंट कम हो जाती है। अगर बेबी के ग्रोथ में कुछ प्रॉब्लम हो रही है, कुछ कमी आ गई है, तब ऐसा हो सकता है। या फिर अगर बेबी तक अच्छे से ब्लड सप्लाई नहीं हो पा रही है तो ऐसे केस में भी बेबी की मूवमेंट्स कम हो जाती हैं। तो आपके डॉक्टर ऐसे केसेस में, जैसे मैंने बताया, अल्ट्रासाउंड वगैरह करके वो चीज़ें आपको बताएंगे कि ये प्रॉब्लम है। अगर प्रॉब्लम ज़्यादा बड़ी है, बच्चे तक अच्छे से ब्लड सप्लाई नहीं हो रही है या पानी कम है, तो कई केसेस में डॉक्टर जो है आपको एडमिट होने के लिए बोल सकते हैं या फिर कुछ मेडिसिन देते हैं या फिर कुछ चीज़ें आपको एडवाइस करते हैं कि ये चीज़ें आपको करनी है जिससे कि आपको फिर Baby movement feel होना स्टार्ट हो जाता है। और फ्रेंड्स, ये चीज़ और बोलना चाहूँगी कि कभी भी अपने Baby movement जो है किसी और से कंपेयर मत कीजिए। कई बार ऐसा भी होता है, मेरे पास सवाल आता है कि मुझे जो Baby movement फील हो रही है वो एक और लेडी है, उनका भी फिफ्थ मंथ चल रहा है, पर उनको बेबी की मूवमेंट ज़्यादा फील होती है और मुझे कम फील होती है। तो ऐसे कंपेयर बिल्कुल मत कीजिए, सबकी बॉडी अलग होती है, सबका जो बेबी का ग्रोथ है वो भी अलग है, तो एक से एक दूसरे से कंपेयर आपको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। पर हाँ, अपने बेबी की मूवमेंट्स पर ध्यान रखें। जैसे जैसे बेबी की मूवमेंट अच्छे से होने लग जाती है सिक्स मंथ से, तो आपको खुद पता लग जाएगा कि बेबी एक दिन में इतनी इतनी बार और इस इस टाइम जो है ज़्यादा मूव करता है। उस चीज़ को ही आपको डेली ऑब्जर्व करते रहना है। ऑन एन एवरेज जो है एक दिन में कम से कम दस से बारह बार तो आपको बेबी की मूवमेंट फील होनी ही चाहिए। फ्रेंड्स, एक चीज़ बोलना चाहूंगी कि अगर आपको हमारी videos, हमारे चैनल पसंद आ रहा है तो हमारी videos को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.